हेलो, नमस्कार दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में group D set number first हम लोग चालू करेंगे। इस सेट में जितना भी क्वेश्चन मिलेगा प्रीवियस क्वेश्चन ग्रुप डी को देखते हुए बनाया गया है। और इस क्वेश्चन का टारगेट यही है कि 2021 में जो भी ग्रुप डी का एग्ज़ाम हो रहा है, सारे एग्ज़ाम में आपको क्वेश्चन लड़ेगा। इसलिए आप इस वीडियो को एक बार ज़रूर से ज़रूर देख लें। और इस वीडियो में टोटल आपका जो है 45 क्वेश्चन दिया गया है। इस 45 क्वेश्चन में 25 क्वेश्चन साइंस है, सात से आठ करेंट अफेयर और बाकी जीके है। तो आप लोग जो है इस वीडियो में जितना भी क्वेश्चन है उसको बनाइए, या अपने जो है कॉपी कलम लेकर के लिखिए कितना आपका सही होता है और कमेंट करिए। तो चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो देखिए हमारा जो है आज का पहला क्वेश्चन है, ग्रह की गति का नियम किसने दिया? तो इसका सही आंसर आपको जो है बताना है। ऑप्शन नंबर एक में है गैलीलियो, बी में है केपलर और सी में है न्यूटन, डी में है आइंस्टीन। इसका सही आंसर बताइए, सही आंसर पर लिख लीजिए। तो देखिए इसका सही आंसर जो है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है, यानी केपलर। ग्रह की गति का नियम केपलर साहब दिए थे, याद रखिएगा। ग्रह गति का नियम किसने दिए थे? तो केपलर साहब ग्रह की गति का नियम दिए, ये आपको याद रखना है। देखिए गैलीलियो साहब कौन थे? तो गैलीलियो साहब जड़त्व का नियम दिए थे, गैलीलियो जड़त्व का नियम, और न्यूटन के पहला नियम को जड़त्व का नियम कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। न्यूटन गति का नियम दिए, शीतलन का नियम दिए, और पहली बार प्रिज्म का भी खोज किए थे। प्रिज्म जो प्रकाश की किरण से गुजारते हैं तो प्रकाश सात रंगों में विभक्त हो जाता है, वही प्रिज्म के बारे में पहली बार जानकारी न्यूटन साहब दिए थे। और गुरुत्वाकर्षण का नियम भी न्यूटन साहब दिए थे। जितना भी हमारे ब्रह्मांड या पृथ्वी पर जो भी वस्तु है तो दो वस्तुओं के बीच लगने वाला बल को गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। तो ये गुरुत्वाकर्षण बल का नियम न्यूटन साहब दिए। और आइंस्टीन साहब सापेक्षता का सिद्धांत दिए, फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव का खोज किए, और फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की खोज के लिए ही इन्हें उन्नीस सौ इक्कीस में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया था, याद रखिएगा। और फोटोन का खोज भी किए थे इन्होंने। आइंस्टीन ही बोले थे कि प्रकाश जो है वो आपका निर्वात में चलता है या किसी माध्यम में चलता है तो अपने साथ काफ़ी मात्रा में ऊर्जा लेकर के चलता है, और ऊर्जा जो लेकर के चलता है विभिन्न ऊर्जा बंडल के रूप में चलता है। तो यही ऊर्जा बंडल को फोटोन कहा जाता है। इस बात के बारे में जानकारी ये आइंस्टीन साहब दिए थे, याद रखिएगा।
देखिए थोड़ा सा समझिएगा, यहाँ पर आपको जो है केपलर साहब के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं आपको। केपलर साहब जो थे ये आपका जर्मनी का एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे केपलर साहब, और इन्होंने कहे थे, पहली बार यही बताए थे कि जितना भी ग्रह है वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है। तो ग्रह जो है सूर्य का चक ग्रह जो है सूर्य का चक्कर लगाता है, इस बातों को समझाते हुए केपलर साहब ग्रह की गति का नियम दिए और ग्रह की गति का कुल आपका तीन नियम दिए, जिसमें पहला नियम को याद रखिएगा, पहला नियम को कक्षीय का नियम कहा जाता है। किस नियम को? तो पहला नियम को कक्षीय का नियम, दूसरा नियम को क्षेत्रफल का नियम और तीसरा नियम को परिक्रमण काल का नियम कहा जाता है। तो याद रखिएगा, पहला नियम को कक्षीय का नियम, दूसरा नियम को जो है क्षेत्रफल का नियम और तीसरा नियम को परिक्रमण काल का नियम। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा है, देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा एसी को डीसी में बदला जाता है? ऑप्शन एक है कंडेंसर, ऑप्शन बी है एम्पलीफायर, ऑप्शन सी है रेक्टिफायर और डी में है फिल्टर। इसका सही आंसर पहले आप चुन लीजिए, इसका सही आंसर क्या होगा फिर हम आंसर बताते हैं। और अगर पूरा क्वेश्चन देख लीजिएगा वीडियो को, जितना भी सही होगा कमेंट में लिखिएगा कितना आपका सही होता है। और यदि इस आपका group D set number first 45 का आपको PDF चाहिए तो आप जो है हमारे gdpatna.com पर गूगल पर जाइए और सर्च करिए gdpatna.com, वहाँ पर आपको PDF प्रोवाइड हो जाएगा। और वहाँ पर तरह तरह का वहाँ पर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई जो है जितना भी 2020 उन्नीस सभी आपका करंट अफेयर भी प्रोवाइड है। तो आप हमारे gdpatna.com पर जाइए, वहाँ पर आपको जो है बिल्कुल ही मुफ्त में मटेरियल दिया जाएगा। तो चलिए इसका आंसर हम लोग देखते हैं। तो इसका सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हमारा सी नंबर जाएगा, यानी रेक्टिफायर। रेक्टिफायर इसका सही आंसर होगा, याद रखिएगा। रेक्टिफायर के बारे में आपको याद रखना है थोड़ा सा। देखिए रेक्टिफायर जो है ये एसी को डीसी में बदलता है, लेकिन एक बात और याद रखिएगा, उच्च एसी को निम्न एसी में या निम्न एसी को उच्च एसी में बदलने का काम ट्रांसफार्मर करता है, याद रखिएगा। कौन करता है? ट्रांसफार्मर, याद रखिएगा। रेक्टिफायर का खोज जो है, रेक्टिफायर का आविष्कार पीटर कॉपर हैविट ने किया था। पीटर कॉपर हैविट, याद रखिएगा, पीटर कॉपर हैविट ने रेक्टिफायर का खोज किया था।
जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं आप कॉपी कलम लेकर के तैयार रहिए और जो है जितना भी इम्पोर्टेंट बात बताएंगे अपने जो है कॉपी पर नोट कर लीजिए। आने वाला एग्जाम में आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट और हेल्पफुल होगा। आपसे एग्जाम में यही पूछेगा। अब जो है एसी को डीसी में पूछने का चांस है, लेकिन ये नहीं पूछेगा तो हो सकता है आपसे एग्जाम में पूछ दे रेक्टिफायर का आविष्कार किसने किया, तो आप वहाँ पर फंस जाइएगा। इसलिए हमारा वीडियो को पूरा देखिए ध्यानपूर्वक, सारा बात आपको बताएंगे। तो रेक्टिफायर का खोज जो है यानी आविष्कार Peter Cowper Hewitt, Peter Cowper Hewitt ने रेक्टिफायर का आविष्कार किया था, याद रखिएगा। एक देखिए चार नंबर ऑप्शन में यहाँ पर फिल्टर है, फिल्टर। तो फिल्टर का प्रयोग तो हम लोग जो है जल को शुद्धिकरण में करते ही हैं, फिल्टराइजेशन आप जानते ही हैं। तो फिल्टर का आविष्कार कार्ल बेंज ने किया था, कार्ल बेंज, याद रखिएगा, कार्ल बेंज ने, कार्ल बेंज ने फिल्टर का आविष्कार किया था। एम्पलीफायर जानते ही हैं, एम्पलीफायर क्या करता है तो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलने का काम करता है। जो है जो भी हम लोग सॉन्ग्स वगैरह सुनते हैं वो आपका जो है एम्पलीफायर के माध्यम से ही होता है। तो ये विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलने का काम करता है एम्पलीफायर, याद रखिएगा। एम्पलीफायर जो है इसका खोज ली डे फॉरेस्ट ने किया था, ली डे फॉरेस्ट, ली डे फॉरेस्ट ने एम्पलीफायर का खोज किया था, आविष्कार किया था, ये आपको याद रखना है। अब देखिए कंडेंसर है, तो कंडेंसर का आविष्कार थॉमस न्यूकोमैन ने किया था। थॉमस न्यूकोमैन ने ये आपका जो है कंडेंसर का खोज किया था, ये आपको याद रखना है। कंडेंसर, कंडेंसर क्या है तो हीट एक्सचेंजर है ये, हीट एक्सचेंजर, हीट को जो है एक्सचेंज करने का काम करता है, ये हीट को कंट्रोल करता है। कोई भी मशीन में हम लोग कंडेंसर लगाते हैं जो हीट को कंट्रोल करने का काम करता है, याद रखिएगा। यदि कोई मशीन गर्म होता है तो वहाँ पर आपका जो है थोड़ा सा हीट जो भी तापमान है वहाँ पर आपका जो है संतुलित रखने का काम ये कंडेंसर भी करने का काम करता है, याद रखिएगा। तो चलिए इसका सही आंसर हमारा जो है सी नंबर जाएगा, सी नंबर हो गया रेक्टिफायर, एसी को डीसी में बदलता है और उच्च एसी को निम्न एसी या उच्च एसी निम्न एसी को उच्च एसी में बदलने का काम बोलेगा तो ट्रांसफार्मर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर तीन है। देखिए फ्लोराइड प्रदूषण मुख्यतः प्रभावित करता है। तो देखिए फ्लोराइड प्रदूषण जो होता है ये हमारे शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो फ्लोराइड प्रदूषण जो है हमारे शरीर के किस अंग को, ऑप्शन नंबर एक है वृक्क को, बी में है तंत्रिका तंत्र को, सी में है दांतों को और डी में है इनमें से सभी को। तो इसका आंसर पहले आप बना लीजिए और टोटल आप आंसर दम ईमानदारी पूर्वक और सही से बनाइएगा और जितना भी आपके अपने दम के बदौलत जितना भी आंसर आएगा कमेंट में लिखिएगा और बताइएगा कि मेरा इतना सही हुआ, ईमानदारी से याद रखिएगा।
इसका सही आंसर हमारा सी गया, सी हो गया, यानी दांत को, याद रखिएगा। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देने की बात है, फ्लोराइड प्रदूषण, ये फ्लोराइड प्रदूषण किससे होता है? तो ये आपका जल में होता है। फ्लोराइड की अधिकता वाले जल को पीने से फ्लोरोसिस नामक रोग होता है हमारे शरीर में, फ्लोरोसिस नामक रोग। और यदि फ्लोरोसिस नामक रोग आपके शरीर में हो गया तो आपके दांत पर भूरा कलर का एक धब्बा बैठ जाएगा और भूरा कलर का धब्बा बैठने के साथ साथ धीरे धीरे आपके दांत जो है गिरना चालू हो जाएगा, टूटना चालू हो जाएगा, सड़ना चालू हो जाएगा। इसलिए जो है फ्लोराइड के अधिकता वाले जल को हम लोग जो है पीने से इनकार कर देते हैं ताकि यह रोग से ग्रसित नहीं होंगे, हमारा दांत सुरक्षित रहेगा, याद रखिएगा। तो फ्लोराइड के अधिकता वाले जल को पीने से फ्लोरोसिस नामक रोग होता है और जिस जल में फ्लोराइड की मात्रा अधिक हो गया उसको फ्लोराइड प्रदूषित जल बोलेंगे और ये जल पीने से हमको दांत आपका गिरने लगता है और दांत पर भूला कलर का धब्बा बढ़ जाता है, जिससे हमारे दांतों को नुकसान पहुंचता है। इसका सही आंसर हमारा सी गया, याद रखिएगा। यहाँ पर थोड़ा सा गौर करने की बात है, थोड़ा सा समझिएगा, सुनिएगा, एग्जाम में आपको आएगा। देखिए कुछ आपका जल प्रदूषण है, तो कौन से जल प्रदूषण को हम लोग पिएंगे तो हमारे जो है कौन सा रोग होगा, ये थोड़ा सा याद रखिएगा, एग्जाम में पूछेगा। जैसे आप जानते होंगे पारा के अधिकता वाले जल को पीने से मिनीमाता रोग होता है। जो भी हमारे स्टूडेंट होंगे उनको तो याद होगा, कन्फर्म है, काहे कि डेली आपको Discussion क्लास में बढ़ाते हैं, तो जो भी हमारे पास क्लास करते हैं उनको सारा याद होगा। अब रिवीजन खाली करने की बात है तो रिवीजन हमारे वीडियो के माध्यम से करते रहिए, आपका रिवीजन रहेगा और फिर कोचिंग आपका स्टार्ट होगा तो आपको सारा चीज़ अच्छी तरीके से बताएंगे, पढ़ाएंगे। तो पारा के अधिकता वाले जल को पीने से मिनीमाता रोग, कैडमियम के अधिकता वाले जल को पीने से इटाई इटाई रोग होता है। कैडमियम के अधिकता वाले जल को पीने से इटाई इटाई नामक रोग होता है। लोहा के अधिकता वाले जल को पीने से लीवर सिरोसिस नामक रोग होता है। लीवर सिरोसिस नामक रोग लोहा के अधिकता वाले जल को पीने से होता है। तांबा के अधिकता वाले जल को पीने से विल्सन नामक रोग होता है। कौन सा रोग? विल्सन। तांबा के अधिकता वाले जल को पीने से विल्सन। आपसे पूछेगा पारा के अधिकता वाले जल को पीने से मिनीमाता, कैडमियम इटाई इटाई, लोहा लीवर सिरोसिस और तांबा विल्सन। तांबा के अधिकता वाले जल को पीने से विल्सन। नाइट्रेट के अधिकता वाले जल को पीने से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक रोग होता है। ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक रोग होता है नाइट्रेट के अधिकता वाले जल को पीने से। और आर्सेनिक के अधिकतर जल को पीने से व्हाइट फुट नामक रोग होता है। ये आपको याद रखना है। तो इतना बात आप याद रखिएगा, आपको एग्जाम में यहीं से आएगा, इससे बाहर ही नहीं आएगा। हमारी बात को फॉलो करिए, आपका एग्जाम में लगभग 45 क्वेश्चन में आपका 35 से 40 क्वेश्चन आपका बनने का गारंटी देते हैं। बस हमारे वीडियो को देखते रहिए और हमारे पास अच्छी तरह से क्लास करते रहिए।
तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा है, देखिए अगला क्वेश्चन आएगा। देखिए अगला क्वेश्चन आ गया आपके स्क्रीन पर। तो अगला क्वेश्चन नंबर चार हमारा है, यदि एक तरंग की आवृत्ति बढ़ती है, क्या बढ़ती है? आवृत्ति। यदि एक तरंग की आवृत्ति बढ़ती है तो उसकी तरंगदैर्घ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसका तरंगदैर्घ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर एक बढ़ जाता है, ऑप्शन नंबर बी एक समान रहता है, ऑप्शन नंबर सी घट जाता है, और डी में है दोनों के बीच कोई संबंध नहीं है। तो चलिए इसका सही आंसर आपको चूज करना है। इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर देखिए आपके स्क्रीन पर आ गया, घट जाता है। क्या होता है? घट जाता है। एक फार्मूला आप लोग जानते होंगे, v बराबर एन लेमडा, v बराबर जो है एन लेमडा होता है, याद रखिएगा, v बराबर एन लेमडा, ये फार्मूला आप जानते होंगे। तो यहाँ से देखिए आप जो है यहाँ पर अगर एन बराबर आप लिखते हैं एन बराबर, तो एन बराबर हमारा क्या हो जाएगा, एन बराबर v बट्टा आपका लेमडा हो जाएगा, यहाँ पर v बट्टा लेमडा हो जाएगा एन बराबर, तो ये हमारा हो गया। तब देखिए एन आवृत्ति है और लेमडा क्या है, तरंग दैर्घ्य है, और भी तरंग का वेग है। तो आवृत्ति, ये आवृत्ति और ये आपका जो है तरंग दैर्घ्य के बीच देखिए तो कैसा संबंध है, तो उल्टा का संबंध है, यानी व्यतिकरणानुपाती का संबंध है। व्यतिकरणानुपाती यहाँ पर है, उल्टा है। तो देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि एक तरंग की आवृत्ति बढ़ती है, तरंग की आवृत्ति बढ़ रहा है, यानी कि आवृत्ति बढ़ा रहे हैं, आवृत्ति बढ़ा रहे हैं, तो इसका तरंग दैर्घ्य क्या होगा, तरंग दैर्घ्य यानी लेमडा क्या होगा, लेमडा हमारा क्या हो जाएगा, लेमडा, तो देखिए लेमडा घट जाएगा, उल्टा है, बढ़ रहा है तो घट जाएगा, तो हमारा सही आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर सी जाएगा, घट जाएगा, याद रखिएगा। थोड़ा सा तरंग के बारे में याद रखिएगा आप लोग। देखिए तरंग जो होता है एक तरह का ऊर्जा है, याद रखिएगा। और तरंग बहुत तरह का होता है। तरंग जैसे में आपका प्रकाश, अनुप्रस्थ तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग, यांत्रिक तरंग, अयांत्रिक तरंग, तो जितना भी तरंग है वो सभी तरंगों को जो है ये माध्यम के आधार पर दो भागों में बांटा गया, एक यांत्रिक और एक अयांत्रिक। यांत्रिक तरंग जिसके संचरण के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ती है, यांत्रिक तरंग यानी मैकेनिकल वेव, और अयांत्रिक तरंग नॉन मैकेनिकल वेव जो बिना जो बिना माध्यम के आगे बढ़ता है, जो बिना माध्यम के आगे जाएगा, माध्यम नहीं भी रहेगा तो भी आगे चलेगा, तो हमारा अयांत्रिक तरंग होता है, याद रखिएगा। तरंग में आवृत्ति क्या होता है, जरा ध्यान देने की बात है। आवृत्ति क्या होता है, तो एक सेकेंड में, एक सेकेंड में कोई तरंग कितना बार दोलन करता है, एक सेकेंड में कोई तरंग कितना बार दोलन करता है, उसके दोलनों की कुल संख्या हमारा आवृत्ति कहलाता है, याद रखिएगा। और एक दोलन में जितना दूरी तय करता है, तो तय किया गया दूरी जो है वही हमारा तरंग दैर्घ्य कहलाता है, याद रखिएगा तरंग दैर्घ्य।
तो यहाँ पर जो है आवृत्ति तरंगदैर्घ्य आप लोग याद रखिएगा, एग्जाम में पूछेगा, जरा ध्यान से। चलिए अगले क्वेश्चन के हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव आता है। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आ गया, कह रहा है कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण। तो इसका सही आंसर आप पहले चुनिए, इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन एक है राजा कुतलिंग, ऑप्शन नंबर बी है कृष्ण प्रथम, सी में महिपाल और डी में नरसिंह प्रथम। तो इसका सही आंसर आप बताइए क्या होना चाहिए। तो आप लोग जो है लिख लिए होंगे इसका सही आंसर। अब हम आपको बताते हैं इसका सही आंसर। इसका सही आंसर जो है, इसका सही आंसर देखिए, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चार जाएगा, नरसिंह वर्मन प्रथम, यानी नरसिंह प्रथम। पूरा नाम नरसिंह वर्मन प्रथम है, लेकिन इसका शॉर्ट नेम हम लिखे हैं नरसिंह प्रथम। तो कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण ये नरसिंह प्रथम हो जाएगा, याद रखिएगा। देखिए आप लोग अगर मारे होंगे तो इसमें आप लोग जो है आंसर इसका मारे होंगे तो कृष्ण प्रथम मारे होंगे, बिल्कुल गलत है ये आंसर। कृष्ण प्रथम नहीं होगा, कृष्ण प्रथम एलोरा के गुफा मंदिर का निर्माण करवाया था। एलोरा के गुफा मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था। देखिए कोई भी क्वेश्चन आप सोल्व करते होंगे जीके जीएस का खास करके, तो चार ऑप्शन में दो ऑप्शन आप छांट लेते होंगे, दो ऑप्शन आपसे जो है छांट लेते होंगे, बाकी कन्फ्यूजन रहता है दो ऑप्शन में। तो दो ऑप्शन कन्फ्यूजन है तो दो ऑप्शन को सही आंसर आपको चुनने के लिए मेन आपको पास कॉन्सेप्ट होना चाहिए, जानकारी होना चाहिए, कन्फ्यूजन कम होना चाहिए। जितना कम कन्फ्यूजन होगा उतना बेहतरीन जीके जीएस होगा, और जितना ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा, जितना ज़्यादा पढ़िएगा, जितना ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा, उतना आपका जो है कमज़ोर जीके जीएस होगा। तो यदि आप पढ़े हुए हैं जीके जीएस सॉलिड तरीका से, तो आप पहले क्वेश्चन का डिस्कशन सुनिए। तो जो है हमारे पास स्पेशल तीन घंटे की सेट प्रैक्टिस चलती है gd classes patna में। यहाँ पर आपके लिए तीन घंटे सेट प्रैक्टिस, जिसमें एक घंटा सेट और दो घंटे की डिस्कशन, आपकी कन्फ्यूजन को दूर करने वाला डिस्कशन, वो भी आपका जो लाजवाब बहुत ही सॉलिड डिस्कशन होता है हमारे यहाँ। तो आप आइएगा, पढ़िएगा, तो आपको बहुत ही बेहतरीन तैयारी यहाँ पर मिलेगा। तो चलिए इसका सही आंसर हमारा नरसिंह वर्मन प्रथम हो जाएगा, लेकिन कृष्ण प्रथम आंसर नहीं होगा। कृष्ण प्रथम किसका निर्माण करवाया था? तो कृष्ण प्रथम एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश नाथ मंदिर का निर्माण या गुफा मंदिर का निर्माण करवाया था कृष्ण प्रथम, ये आपको याद रखना है, कृष्ण प्रथम।
देखिए राजा कुतलिंग प्रथम ये चोल वंश का शासक था, चोल वंश का शासक था, याद रखिएगा। ये उतना मंदिर वगैरह उतना बनवाया नहीं था। चोल वंश का राजा एक था राजराज प्रथम, वो भलो आपका बनवाया था किसका? तो बृहदेश्वर के मंदिर का निर्माण, बृहदेश्वर के मंदिर का निर्माण राजराज प्रथम ने करवाया था। महिपाल, ये महिपाल पाल वंश का शासक था। महिपाल कौन था? पाल वंश का शासक था, याद रखिएगा। महिपालपुर में एक किले का निर्माण, एक बांध का निर्माण करवाया था ये महिपाल, ये आपको याद रखना है। तो इसका सही आंसर हमारा चार जाएगा, नरसिंह वर्मन प्रथम, बिल्कुल राइट आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम लोग बढ़ते हैं। इसमें 45 क्वेश्चन आपको कराएंगे। 45 क्वेश्चन में अच्छी तरह से वीडियो को देखिए और आप डिस्कशन सुनिए अच्छी तरीके से, आपकी तैयारी बहुत ही बेहतरीन हो जाएगी। तो चलिए हम लोग चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है प्रयोगशाला में कृत्रिम विधि से बनाया गया पहला एंटीबायोटिक का नाम क्या था? प्रयोगशाला में कृत्रिम विधि से बनाया गया पहला एंटीबायोटिक का नाम बताना है। तो पहले आपका जो है ऑप्शन हम लोग पढ़ लेते हैं और इसका सही आंसर आप चुन के रखिए, इसके बाद हम आंसर बताएंगे। ऑप्शन नंबर एक है यूरिया, ऑप्शन नंबर बी है पेनिसिलिन, और सी में है प्रोटीन, और डी में है स्ट्रेप्टोमाइसिन। इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए इसका सही आंसर हम आपको बताते हैं। इसका सही आंसर हमारा बी जाएगा, यानी पेप्स, पेस, पेनिसिलिन, याद रखिएगा। इसका सही आंसर पेनिसिलिन होगा, याद रखिएगा। देखिए थोड़ा सा समझ लेते हैं, ऑप्शन पर चल लेते हैं। देखिए ये प्रोटीन, ये यूरिया क्या है? तो यूरिया का खोज वोल्हर ने किया था। खोज कौन किया था? वोल्हर। एक कृत्रिम विधि से प्रयोगशाला में बनाया गया पहला कार्बनिक यौगिक था। एंटीबायोटिक नहीं है यूरिया, ये यूरिया एक कार्बनिक पदार्थ है जो मानव द्वारा बनाया गया पहला कार्बनिक पदार्थ था यूरिया। इसका सूत्र N H two C O N H two होता है। इसमें नाइट्रोजन जो होता है 46% लगभग नाइट्रोजन होता है। अब देखिए पहला एंटीबायोटिक जो बनाया गया था वो पेनिसिलिन बनाया गया था और इसका खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। पेनिसिलिन यानी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन को बनाया था। कब बनाए थे? तो 1928 में बनाए थे। 1928 में पेनिसिलिन को बनाए थे, याद रखिएगा। और ये किससे बनाया गया था? तो ये कवक से बनाया गया था, याद रखिए, यानी फंगी से, कवक से यानी फंगी, उसको अंग्रेजी में फंगी बोलते हैं, कवक से बनाया गया था। प्रोटीन, तो प्रोटीन का खोज बर्जिलियस ने किया है। बर्जिलियस ने प्रोटीन शब्द का प्रयोग किया था। प्रोटीन जो है, प्रोटीन को बनाने में एमिनो एसिड का प्रयोग होता है।
और प्रोटीन के एक अणु के निर्माण में 20 प्रकार के अमीनो एसिड का इस्तेमाल किया जाता है, याद रखिएगा। और प्राकृतिक में 20 से 22 प्रकार के अमीनो एसिड पाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। सभी दलहनी पौधे में नाइट्रोजन की भरपूर प्रधानता होती है और इस आपका नाइट्रोजन के कारण सभी दलहनी पौधे में सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन देखने को मिलता है। स्ट्रेप्टोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन का खोज बॉक्समैन ने किया था। कौन किया था? बॉक्समैन स्ट्रेप्टोमाइसिन का खोज किया था। और स्ट्रेप्टोमाइसिन जीवाणु के द्वारा बनाया गया एक एंटीबायोटिक था, जीवाणु के द्वारा बनाया गया एक एंटीबायोटिक था स्ट्रेप्टोमाइसिन। और ये कृत्रिम विधि से दूसरा बनाया जाने वाला एंटीबायोटिक था, मतलब पहला तो पेनिसिलिन था, दूसरा हमारा स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये आपको याद रखना है। इतना क्वेश्चन आपको याद रखना है दोस्त। चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं टाइम को देखते हुए। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है, अगला क्वेश्चन देखिए, थर्मोस्कोप का आविष्कार किसने, किसे माना जाता है, आविष्कारक किसे माना जाता है, यानी थर्मोस्कोप का खोज कौन किया, आविष्कार कौन किया, ये आपको सही आंसर चुनना है। तो आपको चारों ऑप्शन दिख रहा होगा, इसका सही आंसर आप चुनिए, इसके बाद हम इसका आंसर बताते हैं। तो देखिए इसमें एक नंबर ऑप्शन में है गैलीलियो, बी में है कोपरनिकस, सी में आइजैक न्यूटन और डी में केपलर। इसका सही आंसर पहला आप बताइए, चुन लीजिए। तो देखिए इसका सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर एक जाएगा, यानी गैलीलियो। इसका सही आंसर आपका गैलीलियो है। थर्मोस्कोप का खोज गैलीलियो ने किया था, ये आपको याद रखना है। कोपरनिकस ब्रह्मांड का खोज करता था, ब्रह्मांड का खोज किया था कोपरनिकस। आइजैक न्यूटन गति का नियम, गुरुत्वाकर्षण बल का खोज किया और केपलर ग्रह की गति का नियम दिया, याद रखिएगा। गैलीलियो साहब जड़त्व का नियम भी दिए थे, जड़त्व का नियम गैलीलियो साहब दिए हैं, ये भी याद रखिएगा। जड़त्व का नियम गैलीलियो। और गति के, न्यूटन गति का दूसरा नियम को जड़त्व का नियम कहा जाता है। और जड़त्व दो तरह का होता है, एक विराम का जड़त्व और एक गति का जड़त्व। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर एट में हमारा है, निम्न में से किसे मार्स गैस भी कहा जाता है? मार्स गैस किस गैस को कहा जाता है? तो ये आपको चुनना है सही आंसर। ऑप्शन एक में है प्रोड्यूसर गैस, बी में है भाप अंगार गैस, सी में है बायोगैस और डी में है एलपीजी गैस। तो एलपीजी गैस डी में नंबर सही आंसर पहले आपका जो है चुनिए, और जितना भी सही होगा ईमानदारी पूर्वक आप कमेंट में जो है लिख करके बताइएगा कितना आपका जो है राइट आंसर जाता है, तभी हम सोचेंगे कि आप जो है कौन सा स्टूडेंट कितना पढ़ते हैं। वीडियो को पूरा देखिए और अच्छे से समझिए, आपकी कन्फ्यूजन दूर होगा।
और अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कमेंट जरूर करिए और Share करिए, अपने दोस्तों के पास आपका वीडियो को Share करिए और हमारे चैनल को सपोर्ट करिए ताकि आगे आने वाला समय में आपको जो है बेहतरीन से बेहतरीन आपको जो है पढ़ाई दे सके और आपकी नौकरी हो सके। तो चलिए इसका सही आंसर देखते हैं, इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर हमारा जो है सी नंबर जाएगा, इसका सही आंसर सी नंबर जाएगा। यानी मार्स गैस किस गैस कहते हैं, तो मार्स गैस हम लोग जो है बायोगैस के कहते हैं, ये बायोगैस को मार्स गैस बायोगैस के याद रखिएगा। देखिए मार्स गैस, बायोगैस, गोबर गैस, ये सब हम लोग जो है मीथेन को ही कहते हैं, सी एच फोर, जिसका फार्मूला सी एच फोर होता है, याद रखिएगा। मीथेन गैस, मीथेन का खोज सी बी देसाई ने किया था। मीथेन गैस का खोज कौन किया था? सी बी देसाई, याद रखिएगा। एक बात और याद रखिएगा, हम लोग जहाँ से कोयला निकाला जाता है ना, कोयला की खान में, तो कोयला की खान में विस्फोट करने के लिए यही मीथेन गैस का प्रयोग किया जाता है, ये भी याद रखिएगा। आजकल exam में पूछ रहा है, कोयला की खान में विस्फोट, फायर डैम में किस गैस का प्रयोग किया जाता है, तो मीथेन, यही बायोगैस, मार्स गैस यानी मीथेन गैस, याद रखिएगा। मीथेन जो है, मीथेन धान की खेती में आपका जो है मीथेन गैस का प्रयोग होता है, धान की खेती में मीथेन गैस का प्रयोग होता है, ये भी आपको याद रखना है। मीथेन का खोज सी बी देसाई ने किया था, फार्मूला सी एच फोर होता है। इसमें एकल सह संयोजक बंधन होता है और इसका हाइब्रिडाइजेशन जो होता है एस पी थ्री होता है, एस पी थ्री याद रखिएगा, हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री होता है, ये भी आपको याद रखना है। अब देखिए हम लोग जो है ऑप्शन के हिसाब से चलते हैं, ऑप्शन पर देखते हैं। तो ऑप्शन नंबर एक में आपका है प्रोड्यूसर गैस। प्रोड्यूसर गैस किसको कहते हैं भाई? तो producer gas C O plus N two यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन को सम्मिलित रूप को, योगफल को प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड और आपका जो है नाइट्रोजन को हम लोग जो है प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। भाप अंगार गैस कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन को आपका सम्मिलित रूप को भाप अंगार गैस कहते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन के सम्मिलित रूप को हम लोग जो है क्या कहते हैं, तो भाप अंगार गैस, या इसी को जल गैस भी कहा जाता है, जल गैस याद रखिएगा। एक देखिए एलपीजी गैस है चार नंबर ऑप्शन में, तो एक आपका एलपीजी, एलपीजी गैस में हम लोग जो है ये प्रोपेन और ब्यूटेन का प्रयोग करते हैं, प्रोपेन और ब्यूटेन गैस का इस्तेमाल करते हैं, कार्बनिक गैस है, ये आपको याद रखना है। चलिए तो अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके जो है स्क्रीन पर देखिए आ गया।
नाइन में है धमनियाँ रक्त का वहन करती है। हमारे शरीर में आपका जो है धमनी होता है, सीरा होता है, आप लोग पढ़े होंगे बायोलॉजी अगर जीके जीएस पढ़ रहे होंगे तो आप लोग को पढ़ाया गया होगा। एक बात और याद रखिएगा दोस्तों कि आपको जो है पूरे पटना शहर में या दिल्ली शहर में कहीं भी आपका जीके जीएस पढ़ते होंगे तो हर एक टीचर आपको जीके जीएस पढ़ाता है, याद करवाता नहीं है या रिवीजन नहीं करवाता है। लेकिन यदि आप gd classes patna में आप आते हैं तो यहाँ पर जीके जीएस का दो घंटे की क्लास चलती है, दो घंटे की क्लास चलती है और ये दो घंटे में लगभग एक घंटा हम पढ़ाते हैं और एक घंटा आपको रिवीजन कराते हैं पीछे वाला। मतलब इतना आपको रिवीजन करा देंगे, इतना दिमाग में भर देंगे कि आपका जो है जैसे one two three four five six seven eight nine ten तक जो टेबल आप कभी भी नहीं भूल सकते हैं, वैसा ही जीके जीएस आप कभी नहीं भूल सकते हैं, इतना रिवीजन कराते हैं। और साथ साथ शनिवार रविवार को भी तीन घंटे की रिवीजन क्लास अलग से बेहतरीन देते हैं। तो रिवीजन ही रिवीजन, हमारा यही सिद्धांत है कि यह धीरे धीरे पढ़ाएँ, आराम से पढ़ाएँ, लेकिन बंदा को याद ज़्यादा करवाएँ और रिवीजन बहुत बेहतरीन कराएँ, तो आपके दिमाग में कन्फ्यूजन बहुत कम होगा और बहुत कम समय में एग्जाम आप निकाल लीजिएगा। ऐसा नहीं कि आपको जो है दस वर्ष या पंद्रह वर्ष योजना में चले गए और दस साल तक तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम निकल ही नहीं रहा है, तो ऐसा चीज़ में नहीं फंसना है। तो हर एक टीचर आपको मिलेगा, पढ़ाएगा तो अच्छा लगेगा, मज़ेदार पढ़ने में लगेगा, लेकिन रिवीजन नहीं कराएगा, कुछ नहीं कराएगा, बस पढ़ा दिया छोड़ दिया, जाइए घर है अपना तैयारी करिए, खुद अपना समझिए। लेकिन हमारे पास ऐसा फैसिलिटी नहीं है, बहुत ही बेहतरीन आपको पढ़ाई मिलेगा रिवीजन के साथ। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। तो धमनियाँ रक्त का वहन करती है जो कि भरी होती है। कौन सी गैस आपका जो है, कौन सी गैस से रक्त भरा रहता है और उस रक्त को धमनी ले जाने का काम करता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे। देखिए क्वेश्चन आंसर बनाने के पहले क्वेश्चन आपको समझना भी पड़ेगा, आजकल एग्जाम में ऐसा आ रहा है। इसका सही आंसर आप चुनिए। ऑप्शन में एक है ऑक्सीजन, बी में है कार्बन डाइऑक्साइड, सी में है टॉक्सिन और डी में है लिपिड। तो इसका सही आंसर देखिए, इसका सही आंसर आपका एक नंबर जाएगा, यानी कि ऑक्सीजन। ये जो भी आपका धमनियाँ यानी धमनी रक्त का वहन करती है वह आपका रक्त में कौन सी गैस भरी रहती है, तो ऑक्सीजन भरा रहता है, ये आपको याद रखना है। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का खोज सिल्ले और प्रिस्टले ने किया था, ये भी याद रखिएगा। सिल्ले और प्रिस्टले ऑक्सीजन का खोज किया था। हमारे वातावरण में ऑक्सीजन लगभग 21% देखने को मिलता है। हमारे जो है जीवन के लिए ऑक्सीजन बहुत ही उपयुक्त मानी जाती है। हम लोग क्या करते हैं, यानी मनुष्य जाति क्या करता है, तो ऑक्सीजन को लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ता है। लेकिन वही पेड़ पौधे क्या करते हैं, तो पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण में, जरा ध्यान से, पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण के क्रिया के दौरान प्रकाश संश्लेषण क्रिया के दौरान क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं। याद रखिएगा, हम लोग का उल्टा करते हैं पेड़ पौधा, लेकिन प्रकाश संश्लेषण के दौरान, लेकिन श्वसन के दौरान पेड़ पौधा भी हम लोग तरह ही क्रिया करती है। मतलब पेड़ पौधा भी अगर सांस लेता है तो भी ऑक्सीजन को लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है, लेकिन प्रकाश संश्लेषण हो जाने के कारण वह पुनः कार्बन डाइऑक्साइड को अपने बॉडी में रख लेता है और ऑक्सीजन को मुक्त कर देता है। याद रखिएगा, कार्बन डाइऑक्साइड हरितगृह प्रभाव गैस है। टॉक्सिन ये काफ़ी जहरीली गैस है, याद रखिएगा। लिपिड एसिड होता है एक तरह का लिपिड एसिड, याद रखिएगा। तो धमनी जो होता है, धमनी जो होता है याद रखिएगा, जो आपका कौन सी गैस ऑक्सीजन से भरा हुआ लेके जाने का काम करता है। देखिए सम धमनी और सीरा, तो धमनी जो होता है ये आपका हृदय से शरीर तक, हृदय से शरीर तक यानी शुद्ध रक्त को, और शुद्ध रक्त में क्या रहता है तो ऑक्सीजन, वही रक्त को ले आने का काम करेगा धमनी हमारे बॉडी में। लेकिन सीरा क्या करता है, सीरा जो होता है हमारे शरीर से धमनी तक, शरीर से धमनी तक आपका जो है ऑक्सीजन, ये शरीर से धमनी तक ब्लड को लाने का काम करता है, और उस ब्लड में कौन सा गैस रहता है तो कार्बन डाइऑक्साइड। यानी सीरा जो है कार्बन डाइऑक्साइड से भरे रक्त को वहन करता है और धमनी जो है ऑक्सीजन से भरे रक्त को वहन करने का काम करती है। ये सबसे इंपॉर्टेंट। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, देखिए आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर दस आ गया। क्वेश्चन नंबर दस में कह रहा है पृथ्वी का आकार कैसा है। तो पृथ्वी का आकार आपको बताना है भाई कैसा है। पूर्ण गोलार्ध है, अधिकांश चपटा है, पूर्ण गोला है कि आपका चपटा गोला है, ये बताना है आपको। तो देखिए पृथ्वी का आकार जो है, पहले आंसर आप लिख लीजिए, हम आंसर तो बताएंगे ही। तो इसका देखिए सही आंसर इसका जाएगा, देखिए इसका सही आंसर आपके स्क्रीन पर आ गया। देखिए सही आंसर ऑप्शन नंबर चार, यानी चपटा गोला है पृथ्वी, याद रखिएगा। पृथ्वी कैसा है तो चपटा गोला। देखिए पृथ्वी सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जहां पर जीवन की कल्पना किया गया है, ये आप भी जानते होंगे। पृथ्वी जो है हमारे लिए बहुत ही उपयुक्त ग्रह मानी जाती है। यह हमारे सौरमंडल में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है, ये भी आपको याद रखना है। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है, ये भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। पृथ्वी पर तीन हिस्सा में आपको जो है जल है और एक हिस्सा में स्थल है, ये भी आपको पता होगा। लेकिन देखिए एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन पूछेगा ये हम आपको बताएंगे, आप सुनिएगा और अपने कॉपी पर लिखिएगा।
तो पृथ्वी का द्रव्यमान आपसे पूछेगा एग्जाम में कितना होता है द्रव्यमान, तो पृथ्वी का द्रव्यमान जो होता है 5.74 गुने ten to the power twenty four kilogram, 5.74 गुने ten to the power twenty four kilogram. एक बार फिर सुनिएगा, 5.74 गुने ten to the power twenty four kilogram ये पृथ्वी का द्रव्यमान है। ये आपको याद रखना है। पिछला बार ग्रुप डी में एक बार नहीं लगभग दसों से पंद्रह बार आपको एग्जाम में पूछा है, इस बार भी पूछेगा, ये कंफर्म है, याद रखिएगा। देखिए इसके बाद ये क्वेश्चन पूछ लिया है, अब और क्या पूछने का चांस है, आपसे पूछेगा पृथ्वी का त्रिज्या जरा बताइए कितना होता है पृथ्वी का त्रिज्या। तो पृथ्वी का त्रिज्या तिरसठ सौ इकहत्तर यानी छः हजार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर पृथ्वी की त्रिज्या होता है। तिरसठ सौ इकहत्तर किलोमीटर पृथ्वी की त्रिज्या होता है, ये भी आपको याद रखना है। और पृथ्वी का परिधि भी याद रखना है आपको, तीनों याद रखिए, तीनों में से एक क्वेश्चन आपसे पूछेगा एग्जाम में, परिधि भी पूछेगा, या तो परिधि पूछ दे, त्रिज्या पूछ दे या द्रव्यमान पूछ दे। तो पृथ्वी का परिधि जो होता है चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर, चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर पृथ्वी का परिधि होता है। ये तीनों बात आपके लिए इम्पोर्टेंट से भी इम्पोर्टेंट है, जो कि कोई भी टीचर आपको नहीं बताता है और हमारे वीडियो में आपको देखने को मिलता है। इतना सॉलिड, बेहतरीन और लाजवाब क्वेश्चन आपको बताएंगे, डिस-, आपको Discussion देंगे कि आपको लगेगा कि एक नया बात हम सीखने को मिल रहा है, हमारा दिमाग कन्फ्यूजन दूर हो रहा है। तो ऐसा ऐसा बात हमारे क्लास में चलता है, याद रखिएगा। तो पृथ्वी का द्रव्यमान सिक्स ये sorry five point seven four गुने ten to the power twenty four kilogram, पृथ्वी का त्रिज्या तिरसठ सौ इकहत्तर किलोमीटर और पृथ्वी का परिधि चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर। इसके बाद सूरज और पृथ्वी के बीच की दूरी बताना है, ये भी याद रखिएगा, चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर। पृथ्वी सूर्य से कितना दूर पर स्थित है? चौदह करोड़ छियानवे लाख, और इसी दूरी को एक खगोलीय इकाई भी कहते हैं, यानी एक खगोलीय इकाई बराबर चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर, लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर यानी एक सौ पचास मिलियन किलोमीटर होता है, ये आपको याद रखना है। तो पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी। अब है पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी। तो पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी कितना है? तो पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर, तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी, याद रखिएगा। यदि आप सुने होंगे और अच्छा तरीका से आप सुन लिए होंगे और याद हो गया होगा तो आप कमेंट में ज़रा लिख करके, वीडियो को रोक करके और कमेंट में लिख करके आप बताइए तो सारा आंसर कि आपका जो है फिर से लिखने का प्रयास करिए कि आपका जो है ये आपको बताएं पृथ्वी का द्रव्यमान, पृथ्वी की त्रिज्या, पृथ्वी का परिधि और सूरज और पृथ्वी के बीच की दूरी और सूर्य और चंद्रमा के बीच की दूरी, ये पांचों पॉइंट आपको कमेंट में लिख करके बताना है। चलिए हाँ हाँ, लंबा ज़्यादा नहीं यार। अगला ये डाइक्लोरोफ्लोरोमीथेन बाजार के किस नाम जाना जाता है? तो ये हमारा जो है बाजार में इसका सही आंसर हमारा क्या होगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक फ्रियोन, फ्रियोन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बारह में ध्वनि प्रतिध्वनि प्रतिध्वनि ध्वनि तरंग के किसके कारण उत्पन्न होता है? प्रतिध्वनि मतलब जो लौट के आता है, तो ये आपको पता होगा। सुनिए इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी जाएगा, यानी ध्वनि के परावर्तन के कारण। ध्वनि के परावर्तन के कारण प्रतिध्वनि आपका देखने को मिलता है, ये आपको याद रखना है। देखिए ध्वनि तरंग एक आपका अनुदैर्ध्य तरंग है या अयांत्रिक तरंग है, नॉन मैकेनिकल वेव, याद रखिएगा। ध्वनि का वेग वायु में 332 जो है 332 मीटर पर सेकंड होता है, ये आपका जो है ध्वनि का वेग वायु में। और ध्वनि जो होता है आवृत्ति पर निर्भर करता है, तरंगदैर्ध्य पर, लेकिन ध्वनि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है, ध्वनि का सारा गुण बदल जाता है, लेकिन ध्वनि का आवृत्ति कभी नहीं बदलता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आइए, अगला क्वेश्चन में है राष्ट्रीय मशरूम अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है? इसका आंसर आपको चुनना है। इसका सही आंसर क्या जाएगा? इसका सही आंसर हमारा जो है, देखिए इसका सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर चार चंबा घाट, ये आपको याद रखना है। मशरूम अनुसंधान प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है? चंबा घाट में। दिल्ली में क्या है? तो दिल्ली में हमारा राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान है, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान और केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान दिल्ली में है। नागपुर में क्या है? तो नागपुर में केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान, हम पर्यावरण खाली नहीं बोल रहे हैं, केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान नागपुर में है। कानपुर, कानपुर में क्या है? तो भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कानपुर में, याद रखिएगा। और बहुत चीज़ है, ये आपको जो है विविध वाले टॉपिक में आपको बताएंगे, सब पढ़ाएंगे। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे भारत में जैविक विविधता हॉटस्पॉट के रूप में जाना पहचाना जाता है? तो जैविक विविधता का हॉटस्पॉट के रूप में जाना जाता है, तो आपको आंसर सही चुनना है इसका। तो इसका सही आंसर बताइए, इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी जाएगा, यानी सबसे अधिक जैव विविधता ये भारत में पश्चिमी घाट पर देखने को मिलता है, पश्चिमी घाट, याद रखिएगा। लेकिन विश्व में सबसे अधिक जैव विविधता जो है, सबसे अधिक जैव विविधता ये विषुवत रेखा पर, भूमध्य रेखा पर या उष्णकटिबंधीय आपका जो है उष्णकटिबंधीय जो है क्षेत्रों में देखने को मिलता है, याद रखिएगा। विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मई को, 22 मई को विश्व आपका जो है जैव विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है।
सबसे अधिक आपका जो है सुन जो है जंगल, घने जंगल, सुंदरबन डेल्टा, ये आपको पता होगा। और मानसीराम मेघालय में है, चेरापूंजी मेघालय में है। अभी वर्तमान सबसे अधिक आपका जो है वर्षा कहाँ होता है? मानसीराम में। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, जब बर्फ पिघलती है तो इसका क्या होता है? आयतन बढ़ता है, आयतन घटता है, द्रव्यमान बढ़ता है, द्रव्यमान घटता है। सही आंसर आपको बताना है। जब बर्फ पिघलेगी तो क्या होगा? जो तब आप जानते होंगे या बताए होंगे कि कोई भी चीज़ आपका जो आकार में परिवर्तन होता है तो उसका द्रव्यमान कभी बदलता नहीं है। तो द्रव्यमान तो ऑप्शन होगा नहीं, आयतन में ही आपको चुनना है। तो देखिए इसका सही आंसर हमारा जाएगा, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, आयतन बढ़ जाएगा। याद रखना है, आयतन बढ़ जाता है। जब बर्फ पिघलती है तो इसका आयतन बढ़ेगा, आयतन बढ़ने के बाद सॉरी घट जाता है। इसमें आपका जो है घट जाता है, ऑप्शन नंबर बी आपका घट जाएगा, ये आपको याद रखना है, बी घट जाएगा। तो घटने के कारण जब हम लोग जो है बर्फ पर दाब बढ़ाते हैं तो इसका गलनांक भी घटता है, ये भी याद रखिएगा। बर्फ पिघलती है तो इसका आयतन घटता है, तो आयतन घटने के कारण इस पर दाब बढ़ाने पर गलनांक क्या होता है? घटता है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग आते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर देखिए। अगला क्वेश्चन है, रुधिर एक महत्वपूर्ण कार्य करती है, तो रुधिर का कौन सा महत्वपूर्ण काम होता है? इसका सही आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, यानी रुधिर मतलब रक्त। रक्त का सही काम क्या होता है? तो मानव शरीर का तापमान स्थिर रखता है, याद रखिएगा। रक्त परिसंचरण तंत्र का खोज विलियम हार्वे ने किया था। रक्त समूह का खोज लैंडस्टीनर ने किया था। हमारे शरीर में रक्त जो है दो तरह के, रक्त में दो तरह के कण पाए जाते हैं, एक प्लाज्मा और एक रक्त कणिकाएँ। हमारे बॉडी में यानी रक्त में प्लाज्मा जो है, प्लाज्मा ये लगभग 55 प्रतिशत, पचपन प्रतिशत प्लाज्मा होता है और 35 प्रतिशत रक्त कणिकाएँ होता है। और रक्त कणिकाएँ में तीन तरह की कणिकाएँ देखने को मिलता है, एक आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। आरबीसी का काम क्या होता है? तो आरबीसी का काम ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड परिवहन करना। डब्ल्यूबीसी का काम हमारे बॉडी में एंटीबायोट जो है एंटीबॉडी को बनाए रखना, और प्लेट्स का काम हमारे रक्त को थक्का जमाने में मदद करना, जो कि कैल्शियम मैग्नीशियम के कारण रक्त थक्का जमता है, याद रखिएगा। और रक्त का रंग लाल होता है, यह किसके कारण? हीमोग्लोबिन के कारण। हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक क्या है? तो लोहा होता है, याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है, भारत अधिकतम विदेशी मुद्रा किसके निर्यात से कमाता है? तो किसके निर्यात से कमाएगा? तो इसका सही आंसर हमारा जो है सी नंबर जाएगा, कपड़ा के निर्यात से, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन, सॉन्ग्स ऑफ इंडिया पुस्तक हाल ही में प्रकाशित की गई, इसके लेखक कौन है? तो सॉन्ग्स ऑफ इंडिया के लेखक, सही आंसर आपको चुनना है, J J J J K Rowling, Ruskin Bond, Shobhaa De, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर जाएगा जो है रस्किन बॉन्ड, याद रखिएगा। रस्किन बॉन्ड आपका सॉन्ग्स ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक हैं। शोभा डे स्पीड पोस्ट पुस्तक के लेखक शोभा डे हैं, याद रखिएगा। जेके रॉलिंग ने पुस्तक लिखे हैं, बहुत सारा पुस्तक है इनका। अगला क्वेश्चन, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2019 किसे सम्मानित किया गया? तो आपको इसका सही आंसर जवाब चुनना है। Amitabh Bagchi, Marieke Lucas, David Attenborough और सोनम वांगचुक। तो इसका सही आंसर बताइए क्या होना चाहिए। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी जाएगा, डेविड एटनबरो। इंदिरा गांधी आपका शांति पुरस्कार 2019 डेविड एटनबरो को दिया गया, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, फोर्ब्स द्वारा जारी आंकड़े के अनुसार वर्तमान में विश्व में सर्वाधिक कमाई करने वाले पुरुष खिलाड़ी कौन बन गए हैं? Rafael Nadal, Lionel Messi, Novak जोकोविच, Roger Federer. सही आंसर बताइए इसका। तो सही आंसर इसका क्या होगा? तो सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर चार जाएगा, रोजर फेडरर, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आइए, अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक कौन है? मुरली रामकृष्णन, समीर कुमार, राजेश खुल्लर, जेपी गर्ग। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी जाएगा, यानी राजेश खुल्लर, विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी, अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में विश्व बैंक का मुख्यालय है। और विश्व बैंक किस नदी के किनारे बसा हुआ है? पोटोमैक नदी के किनारे। इसका स्थापना 1945 में किया गया था। इसी में हम लोग जो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष भी पढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना या विश्व बैंक की स्थापना ब्रिटेन वुड सम्मेलन के बाद किया गया था। ब्रिटेन वुड सम्मेलन उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था, उन्नीस सौ पैंतालीस में इसका स्थापना किया गया था, ये आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत वन रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस में हाल ही में जारी किया गया, ये श्रेणी की कौन सी रिपोर्ट थी? इक्याईवीं नंबर का रिपोर्ट था। पहली बार आपको उन्नीस सौ सतासी में रिपोर्ट जारी किया गया था, याद रखिएगा। इसका सही आंसर आपको चुनना है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, सोलहवां नंबर का रिपोर्ट था, ये आपको याद रखना है। देखिए वन स्थिति रिपोर्ट 2019 में बहुत सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, जैसे सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य कौन है? तो मध्य प्रदेश। सर्वाधिक वन वृद्धि वाला राज्य कौन है? तो सर्वाधिक वन वृद्धि वाला राज्य कर्नाटक बना है। और सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला राज्य कौन है? तो सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला राज्य जो है मिजोरम पड़ता है, ये आपको याद रखना है। सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला राज्य मिजोरम है, ये आपको याद रखना है।
इसके बाद जो है भारत में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर जंगल है? तो चौबीस point five six, twenty four point five six प्रतिशत भाग जंगल है, याद रखिएगा। और बिहार में कुल आपका जो है भौगोलिक क्षेत्रफल कितने भाग पर जंगल है? तो सेवन पॉइंट सेवन फोर प्रतिशत भाग पर जंगल है, याद रखिएगा। बिहार में सर्वाधिक जंगल किस जिला में? कैमूर जिला में, ये आपको पता होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका है किसी तत्व का बंधुत्व विन्यास यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ पाँच है तो इसकी परमाणु संख्या ज्ञात कीजिए। परमाणु संख्या क्या होगा? अच्छा आप लोग जो है इसका सही आंसर पहले बताइए, इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए इसका सही आंसर हमारा जो है ऑप्शन नंबर सी जाएगा, यानी कि पंद्रह होगा। पंद्रह कैसे भाई? पंद्रह कैसे होगा? आप लोग जानते होंगे परमाणु संख्या जेड बराबर इलेक्ट्रॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर प्रोटॉन की संख्या, प्रोटॉन की संख्या होता है। तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास या परमाणु बंधुत्व जो होता है ये आपका इलेक्ट्रॉन की संख्या को ही दर्शाया जाता है। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर टोटल कितना है? तो दो आठ पाँच, आठ दो दस और पाँच पंद्रह, टोटल इलेक्ट्रॉन की संख्या पंद्रह हो गया। पंद्रह हो गया इलेक्ट्रॉन हो गया, तो पंद्रह इलेक्ट्रॉन हो गया, तो पंद्रह इलेक्ट्रॉन हमारा इलेक्ट्रॉन पंद्रह है तो परमाणु संख्या कितना होगा? पंद्रह होगा। प्रोटॉन भी पंद्रह होगा, इसलिए परमाणु संख्या यहाँ पर पंद्रह होगा। यदि आपसे पूछता संयोजी इलेक्ट्रॉन कितना, तो संयोजी इलेक्ट्रॉन पाँच हो जाएगा, संयोजी इलेक्ट्रॉन पाँच। कोर इलेक्ट्रॉन कितना, तो कोर इलेक्ट्रॉन दस हो जाएगा, आठ दो दस हो जाएगा कोर इलेक्ट्रॉन दस। और वैलेंसी इसका कितना हो जाएगा, तो वैलेंसी आपका जो है जो है थ्री हो जाएगा। ऑक्सीकरण संख्या पूछता तो माइनस थ्री हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके जो है, अगला क्वेश्चन हम लोग आते हैं तो अगला क्वेश्चन आपका देखिए है, आधुनिक आवर्त सारणी में डॉट डॉट अंतिम उपधातु पूछ रहा है। तो अंतिम उपधातु कौन है? आर्सेनिक, ट्यूलेरियम, एंटीमनी, पोलोनियम। इसका सही आंसर हमारा जो है क्या हो जाएगा? पोलोनियम। सबसे नीचे में आपको पोलोनियम मिलेगा, ये आपको याद रखना है। हमारे आवर्त सारणी में, आधुनिक आवर्त सारणी में कुल आपका सात यह उपधातु देखने को मिलता है और ये सातों उपधातु ये पी ब्लॉक में सबसे किनारा में आपको मिलेगा। जैसे आप पीरियोडिक टेबल में देखते होंगे तो पीरियोडिक टेबल में हमारा जो है ये पीरियोडिक टेबल इस तरह से आप लोग देखे होंगे, पीरियोडिक टेबल हमारा ये है, तो आपका जो है यहाँ से ये वाला पर आपका जो है ये सातों आपको जो है उपधातु यहाँ पर देखने को मिलेगा ऐसे, और यहाँ पर सबसे नीचे में हमारा पोलोनियम है पी ओ, ये आपको मिलेगा। तो इस तरह से आपको जो है पोलोनियम सबसे नीचे, सबसे अंतिम आपका उपधातु पोलोनियम हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, स्पायरोगायरा और प्लेनेरिया में कौन सा जो है जनन होता है? तो जनन हमारा जो है कौन सा होता है? पुनर्जनन, निषेचन, विखंडन, बीजाणु द्वारा। इसका सही आंसर हमारा जो है पुनर्जनन हो जाएगा। पुनर्जनन क्या होता है? तो एक जीव अपने कटे हुए आपका भाग से एक नया जीव का निर्माण करता है, उसी को हम लोग पुनर्जनन की क्रिया कहते हैं। तो स्पायरोगायरा और प्लेनेरिया में ये आपका जो भी जनन की क्रिया होता है वो आपका पुनर्जनन की क्रिया होता है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। आवर्त सारणी में वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर या जाने पर परमाणु का आकार पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो परमाणु का आकार वर्ग में क्या होगा? तो वर्ग में हमारा परमाणु का आकार क्या होगा ये आपको चुनना है। तो देखिए इसका सही आंसर आपको क्या होगा पहले बताइए। बढ़ता है, घटता है, स्थिर रहता है, पहले बढ़ता है फिर घटता है। इसका सही आंसर चुन लीजिए। देखिए हम सही आंसर आपको बताते हैं। देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बढ़ेगा, बढ़ेगा इसका सही आंसर। यानी आवर्त सारणी में वर्ग में ऊपर से नीचे आते हैं तो परमाणु का आकार बढ़ेगा। याद रखिएगा परमाणु का आकार क्या होगा? तो परमाणु का आकार हमारा जो है बढ़ेगा, ये आपको याद रखना है। वर्ग में किसी वर्ग में हम लोग जो है ऊपर से नीचे आते हैं तो परमाणु का आकार बढ़ता है, लेकिन आवर्त में, आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर घटता है, बाएं से दाएं जाने पर आवर्त में घटता है, याद रखिएगा। इसके बाद आवर्त सारणी के किसी भी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर जो है, बाएं से दाएं विद्युत ऋणात्मक, बाएं से दाएं जाने पर विद्युत ऋणात्मक, जैसे हमारा आवर्त, आवर्त सारणी आप जो है देखे होंगे तो हमारा ये बायां साइड हो गया, बायां हो गया, और ये हमारा दायां हो गया, दायां हो गया, दायां साइड हो गया। तो इधर से हम इधर जाएंगे, इधर से इधर जाएंगे और ऊपर से नीचे आएंगे, तब देखिएगा तो इधर से इधर जाने पर विद्युत ऋणात्मक बढ़ता है, ऊपर से नीचे आने पर विद्युत ऋणात्मक घटता है। लेकिन परमाणु का आकार देखिएगा, परमाणु का आकार इधर से इधर जाने पर, इधर से इधर जाने पर बढ़ता है, घटता है, ऊपर से नीचे आने पर बढ़ता है। फिर इसके बाद आयनन विभव बाएं से दाएं जाने पर घटता है, ऊपर से नीचे बढ़ता है, याद रखिएगा आयनन विभव भी। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक? सही आंसर चुनिए। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम। हाइड्रोजन जो है तीन समस्थानिक, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम। और ट्राइटियम जो है ये रेडियो एक्टिव का गुण रखता है, ये भी पूछता है हाइड्रोजन के किस आपका जो है समस्थानिक रेडियो एक्टिवता का गुण दर्शाता है, तो ये आपका जो है टाइटेनियम, याद रखिए पूरे टाइटेनियम हो जाएगा। हाइड्रोजन को आवारा गैस कहते हैं, भविष्य का ईंधन कहते हैं। हमारा आवर्त सारणी का पहला तत्व हाइड्रोजन होता है, परमाणु संख्या एक होता है, न्यूट्रॉन जीरो होता है हाइड्रोजन में, याद रखिएगा। हाइड्रोजन जो होता है भविष्य का ईंधन कहलाता है। फुटबॉल में हाइड्रोजन को भरते हैं, वायुयान के टायरों में हाइड्रोजन को भरते हैं, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन, उन पदार्थों का द्रव्यमानांक दाब बढ़ने से क्या होता है जिनका आयतन गलने से बढ़ता है? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, बढ़ जाता है। अभी बताएं थे बर्फ वाला में। 500 मीटर पर सेकंड की चाल से यात्रा करने वाली एक तरंगदैर्घ्य 20 मीटर समांतराल होगा, मतलब समय बताना है आपको। 500 मीटर पर सेकंड यानी कि भी बराबर, भी बराबर दिया हुआ है 500, भी बराबर दिया हुआ है कितना 500, याद रखिएगा। और यहाँ पर हमारा तरंग दैर्घ्य दे रहा है लेमडा बराबर दिया हुआ है कितना 20, 20 दिया हुआ लेमडा बराबर, ठीक है बात। अब देखिए यहाँ पर आपको निकालना है समय अंतराल टी निकालना है। अच्छा एक आप जानते होंगे टी बराबर भाट हमको निकालना है भाट, टी बराबर भाट। एक आप जानते होंगे कि जो है एन बराबर, एन बराबर ये हमारा जो एन बराबर जो है ये वन बटा टी होता है, वन बटा ये टी होता है। अब देखिए आप रख दीजिए भी बराबर एम लेमडा, फार्मूला होता है भी बराबर एम लेमडा, ये हमारा फार्मूला है। एन के जगह पर वन बटा टी रख दीजिएगा और भी दिया हुआ है लेमडा दिया हुआ है, तो हमारा सही आंसर इसका आपका जो है क्या आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। बनाइएगा खूब आंसर, आराम से आंसर आएगा, zero point zero four second ही आएगा। इस फार्मूला को यूज करिएगा, आराम से बन जाएगा। अगला क्वेश्चन, दस वोल्ट के विभवांतर वाले दो बिंदुओं पर पाँच कूलम के चार्ज को स्थानांतरित करने में कितना कार्य करना पड़ता है? तो कार्य निकालना है, तो एक फार्मूला आपको जो है पता होगा, पहले आप निकाल लीजिए। इसका सही आंसर क्या होगा, पहला आंसर बता देते हैं आपको। सही आंसर हमारा जो है सी जाएगा, यानी पचास जूल। कैसे भाई, तो देखिए विभव बराबर, विभव बराबर होता है कार्य बटा समय, कार्य बटा सॉरी कार्य बटा आवेश, कार्य बटा आवेश होता है, विभव बराबर कार्य बटा आवेश, फार्मूला बनाइएगा। अब रख दीजिए, विभव दिया हुआ है दस वोल्ट, ये दिया हुआ है दस वोल्ट, और कार्य आपको निकालना है, आवेश दिया हुआ पाँच, आवेश दिया हुआ पाँच, कार्य आपको निकालना है, तो डायरेक्ट आपका दस और पाँच गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, कार्य बराबर पचास जूल आंसर जाएगा। चलिए ऐसे भी ऑप्शन के हिसाब से आप देखिएगा, यूनिट से पकड़िएगा, निकालना है कार्य, कार्य का मात्रक जूल होता है, तो ऑप्शन में पकड़िए एम्पियर है, कुलम्ब है, जूल है, वोल्ट है, तो किसमें जूल दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी में आंसर सी जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन, 20 किलोग्राम द्रव्यमान का एक जो है वस्तु 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से समान वेग से साथ आगे बढ़ रहा है, तो वस्तु द्वारा गतिशील ऊर्जा क्या होगा, यानी गतिज ऊर्जा बताना है आपको। तो गतिज ऊर्जा बना करके इसका बताइए, तो इसका सही आंसर क्या जाएगा? इसका सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर तीन जाएगा, एक हज़ार जूल। कैसे भाई? काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है half M V square. M का मान दिया हुआ है बीस किलोग्राम और वी का मान दिया हुआ दस, यानी बीस गुने दस गुने दस, वी का स्क्वायर होता है दस दही सौ और बीस कितना हो जाएगा, लेकिन आपका जो है हाफ दो से डिवाइड दो हज़ार आ जाएगा और दो हज़ार में आपका जो है हाफ से डिवाइड करना था, हाफ एम we square होता है तो कट जाएगा, तो एक हज़ार हमारा सही आंसर आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस? तो ब्यूटेन। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार ब्यूटेन। अगला क्वेश्चन, प्याज लहसुन में गंध किस धातु के कारण होता है? बताइएगा सही आंसर इसका क्या होगा। प्याज लहसुन में गंध किस धातु के कारण? तो प्याज लहसुन में हमारा जो है ये किसके कारण? सल्फर के कारण। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी आएगा। फिर है किस किसी आदर्श तरल का श्यानता क्या होता है? तो श्यानता किसी भी आदर्श तरल की श्यानता क्या होता है? अनंत होता है, शून्य होता है, ऋणात्मक, धनात्मक, क्या होता है बताइए। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी जाएगा आपका, यानी शून्य होता है, याद रखिएगा। किसी भी आदर्श तरल की श्यानता शून्य होता है। देखिए एक बात याद रखिएगा, जो जितना तरल गाढ़ा होगा, जितना ज़्यादा कोई भी तरल पदार्थ जितना ज़्यादा गाढ़ा होगा उसका उतना ही ज़्यादा श्यानता होगा। जैसे एक सीरा और एक पानी, चीनी का सीरा और पानी लीजिए तो चीनी का सीरा का श्यानता ज़्यादा होगा, पानी का श्यानता कम होगा। लेकिन एक पानी यानी जल और पेट्रोल लीजिए तो पेट्रोल के तुलना में जल का श्यानता ज़्यादा होगा और पेट्रोल का कम होगा, याद रखिएगा। हालांकि विशेष पढ़िएगा तो आपको जो है बताएंगे, क्लास में सब पढ़ाते हैं बहुत अच्छा तरीका से। इनमें से किस विद्युत चुम्बकीय तरंग का वेदन क्षमता सबसे अधिक होता है? एक्स किरण, पराबैंगनी किरण, अवरक्त किरण और गामा किरण। इसका सही आंसर आपको बताना है किसका सबसे अधिक वेदन क्षमता। तो सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर चार, वेदन क्षमता सबसे ज़्यादा गामा किरण। आयनन ऊर्जा सबसे ज़्यादा किसका? तो अल्फा किरण, सबसे ज़्यादा आयनन ऊर्जा अल्फा का, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध आपको चुनना है, इसका सही आंसर बताइए, इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर चार जाएगा, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। ये हुगली नदी के तट पर पश्चिम बंगाल में हुआ था। रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ था। लेकिन इस युद्ध में बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला मारा गया और सिराजुद्दौला मारे जाने के बाद बंगाल का अगला नवाब मीर जाफर बना और बंगाल का पहला गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव बना। और रॉबर्ट क्लाइव ने इसी युद्ध के बाद पहली बार बंगाल में द्वैत शासन को लागू कर दिया गया। इस तरह बंगाल में द्वैत शासन का जनक रॉबर्ट क्लाइव को कहा जाता है। और बाद में जब वारेन हेस्टिंग आया तो द्वैत शासन का अंत कर दिया सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, महालवारी प्रथा का किसके द्वारा लागू किया गया था? महालवाड़ी प्रथा किसके द्वारा? तो हॉल्ट मैकेजी के द्वारा। Option number C right answer, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2020 का रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका सही आंसर क्या जाएगा? Option number B Arnold Whittingham, याद रखिएगा। अगला, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रोजगार संगी मोबाइल ऐप जारी किया है? तो सही आंसर चुनिए, छत्तीसगढ़, राजस्थान, महाराष्ट्र, उड़ीसा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर एक छत्तीसगढ़ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यूएस ओपन 2020 का महिला एकल विजेता कौन? तो महिला एकल विजेता यूएस आपका जो है नोआमी ओसाका, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो संविधान सभा की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किसके द्वारा? सरदार पटेल, बल्ला बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू, गांधी जी। इसका सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी बाल गंगाधर तिलक होगा। जिनको भी PDF चाहिए तो PDF हमारा जो है gdpatna.com आपको जो है वहाँ पर सर्च करिएगा, मिल जाएगा। नीचे में आपको देखिएगा तो वहाँ पर मिल जाएगा, तो जो है PDF आपको वहाँ पर मिलेगा। आप घर पर अच्छा से बनाइएगा, पढ़िएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर किसी वस्तु का भार 200 न्यूटन है, द्रव्यमान 20 किलोग्राम है, तो गुरुत्वीय त्वरण बताना है। तो वस्तु का भार बराबर होता है, देखिए वस्तु का भार बराबर W बराबर एम जी होता है, रख दीजिए W बराबर दिया हुआ है 200 न्यूटन और जी का मान निकालना है और एम दिया हुआ है, तो हमारा जो है 200 में आपका दो बीस से डिवाइड कर दीजिएगा, कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, हमारा सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, 10 मीटर प्रति वर्ग सेकंड। त्वरण है, त्वरण का यूनिट मीटर प्रति वर्ग सेकंड होता है। अगला क्वेश्चन, विकल्प चुने परिसंचरण तंत्र के संदर्भ में सत्य नहीं है, तो विकल्प चुनिए, वीडियो को रोक करके आपको जो है सही आंसर चुनिए आप। तो देखिए इसका सही आंसर हमारा जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मानव रुधिर कणिकाओं में जीवन काल 15 से 20 दिन नहीं होता है, ये गलत है, हमको गलत ही चुनना था। इसका जीवन काल 120 दिन होता है। अगला क्वेश्चन, अंग्रेजी संसद में भारत का अधिनियम कब पारित किया गया था? तो अठारह सौ अंठावन में।
सलबाई की संधि किस युद्ध से संबंधित है? तो सलबाई की संधि जो है किस युद्ध से संबंधित है? तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरह से हम लोग जो है ग्रुप डी के लिए top 45 GK GS current affair question देखें। इस तरह से नेक्स्ट आपको जो है डे आपको ये वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे। और जो हमारे वीडियो को अगर चैनल पर नहीं सब्सक्राइब किए हैं, नए जुड़े हैं, तो हमारे वीडियो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें वीडियो को। तो आज के लिए हम लोग यहीं तक रहते हैं। जय हिंद, जय भारत।